यमुनानागर हाईवे पर रामगड एरिया के गाउव बिला में सुमवार सुभे दो गुटों में लड़ाई हो गई एक गुट ने पिंजॉर एरिया से कुछ युवकों को बुलाया जिन्होंने गाउव के अंदर घुसकर एक परिवार पर अटैक कर दिया इसके चलते परिवार के कई लोगों को चोटे आई है वहीं जब गाउव के लोगों ने देखा कि कोई बाहरी लोग गाउव के अंदर आकर हमला कर रहे हैं तो उन्हाई ने हमलावरों को पीटना शुरू कर दिया आलम यह था कि हमलावर गाव में ही अपनी गाड़ी को छोड़ कर यहां से फरार हो गए गाव के लोगों ने उनकी गाड़ी को तोड़ दिया असल में बिला गाव में परमजीद की अपने बड़े भाई करमजीद सिन के साथ सुमबार सुबह बहस हो गई करमजीत की पतनी ने इस बारे में मपने माय के पिजाओर रतपूर काय अलोनी में बता दिया जिसके बाद रतपूर काय अलोनी से करमजीत की पतनी के भाई कई युवकों के साथ पहुच गए उन्होंने आते ही अपनी गाड़ी को परमजीद सिंग के घर के बाहर खड़ा किया और अटाक करने के लिए घर के अंदर घुस गए जब परमजीद सिंग के घर में घुसकर युवकों ने अटाक किया तो गाउं के लोगों ने हंगामा सुना और लोगों की भीड यहां जमा हो गई गाउं के अंदर आए बाहरी लोगों को देखकर गाउं के लोगों की भीड भड़क गई लोगों ने हमलावरों को पीटना शुरू कर दिया वारदात के बाद हमलावरों ने यहां भाग कर अपनी जान बचाई जबकि एक हमलावर हर पाल को मौके ही पकड़ लिया मौके पर पुलिस को बुलाया गया घायलों को सिक्टर 6 स्थित जनरल अस्पताल में एडमेट करवाया गया परमजीद सिंग की शिकायत पर पुलिस ने अब उसके भाई उसके परिवार आएर हमलावरों के खिलाफ मामला दर्ज किया है